प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे तथा पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम दसवीं कक्षा के विज्ञान का चौदहवां अध्याय ऊर्जा के स्रोत पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यह देख लेते हैं कि हमने पहले क्या कुछ सीखा है। ऊर्जा क्या है? ऊर्जा के भिन्न-भिन्न रूप कौन से हैं? ऊर्जा का मात्रक क्या है? ऊर्जा के भिन्न-भिन्न स्रोत तथा साधन। ऊर्जा के संरक्षण के नियम। अब हम देखेंगे कि हम आज क्या सीखेंगे। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों के उपयोग के लिए प्रौद्योगिकी में सुधार, वैकल्पिक अथवा गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत, सौर ऊर्जा, समुद्रों से ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, पर्यावरण विषयक सरोकार। ऊर्जा का उत्तम स्रोत। बच्चों, वास्तव में ऊर्जा का उत्तम स्रोत क्या है? इसको समझने के लिए आइए एक उदाहरण देखते हैं। हम सब अपने घर में खाना बनाने के लिए एलपीजी का उपयोग करते हैं। हम एक सिलेंडर के साथ लगभग एक महीने तक खाना बना सकते हैं। लेकिन यदि हमने यही खाना लकड़ी के ईंधन के साथ बनाना हो तो हमें कमरा भरकर लकड़ियाँ चाहिए होंगी। बच्चों, इसका अर्थ है कि एलपीजी ऊर्जा का उत्तम स्रोत है। इसमें दूसरा महत्वपूर्ण कारक है उपलब्धता। ऊर्जा का स्रोत लंबे समय के लिए आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। किसी भी ईंधन को अच्छी श्रेणी में रखने के लिए यह आवश्यक है कि वह ईंधन इस्तेमाल करने में आसान हो और सुरक्षित हो। हम ऊर्जा के उस स्रोत को अच्छा नहीं मानेंगे जो कि जलने पर अधिक धुआँ छोड़ता हो और हमारे पर्यावरण को दूषित करता हो। ऐसा ईंधन सामान्य लोगों के स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक है। बच्चों, इसी प्रकार यदि हम नाभिकीय के बीच की शक्ति उत्पन्न करेंगे तो क्रिया के पश्चात शेष नाभिकीय ईंधन का भंडारण और निपटान एक खतरनाक समस्या है। सामान्य रूप में इस्तेमाल होने वाला ईंधन सस्ता भी होना चाहिए। बच्चों, हाइड्रोजन एक बहुत अच्छा ईंधन है, लेकिन यह बहुत महँगा है, इसलिए इसे सामान्यतः उपयोग में नहीं लाया जा सकता। इसलिए ऊर्जा का उत्तम स्रोत वह है जो प्रति एकांक आयतन अथवा प्रति एकांक द्रव्यमान अधिक कार्य करे। सरलता से सुलभ हो सके, भंडारण तथा परिवहन में आसान हो। कदाचित सबसे अधिक महत्वपूर्ण यह है कि वह सस्ता भी हो। ऊर्जा के प्रमुख स्रोत। भारत में हमारी ऊर्जा की आवश्यकताओं के लिए ऊर्जा के प्रमुख स्रोतों को दर्शाने वाला वृत्तारेख। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, जल, नाभिकीय ऊर्जा, पवन। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत जीवाश्मी ईंधन, थर्मल पावर प्लांट अर्थात ताप विद्युत संयंत्र, हाइड्रो पावर प्लांट अर्थात जल विद्युत संयंत्र। कोई ऊर्जा स्रोत हमारे लिए कितनी देर तक बना रह सकता है, इस आधार पर ऊर्जा को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। नवीकरणीय संसाधन तथा अनवीकरणीय संसाधन। अनवीकरणीय संसाधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम, लकड़ी। नवीकरणीय संसाधन जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा। जीवाश्मी ईंधन। बच्चों, आइए जानें कि वास्तव में जीवाश्मी ईंधन क्या है। यह ऊर्जा के वह स्रोत हैं जो पौधों और जीवों के अपघटन के बाद तैयार होते हैं। जीवाश्मी ईंधन बनने के लिए लगभग 360 मिलियन वर्ष लगते हैं। इस प्रकार लंबे समय पहले पौधे और जंतु मरने के बाद समुद्र की सतह पर अथवा पृथ्वी की परतों के नीचे दब गए, जहां पर उनका अपघटन हुआ। अलग-अलग प्रकार के जीवाश्मी ईंधन अलग-अलग प्रकार से जलते हैं। आइए इन तरीकों को देखें। अपघटन की प्रक्रिया के लिए विशेष तापमान, समय और विशेष दाब की आवश्यकता होती है। जीवाश्मी ईंधन के मुख्य रूप में तीन प्रकार हैं: कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस। बच्चों, कोयला वह है जो झाड़ियों, पेड़ पौधों के विशेष तापमान में लंबे समय पहले अपघटन होने के कारण तैयार हुआ है। लेकिन तेल को बनने के लिए जीव जंतुओं के अपघटन का होना आवश्यक है। बच्चों, प्राकृतिक गैस भी तेल की तरह जीव जंतुओं के अपघटन से ही बनती है, लेकिन इसके लिए अधिक तापमान और अधिक दाब की आवश्यकता होती है।
इसमें अपघटन की प्रक्रिया भी अधिक लंबे समय के लिए होती है। जीवाश्मी ईंधन की खोज बहुत समय पहले हुई और इनका ऊर्जा घनत्व भी अधिक होता है। यह संसार में सबसे अधिक उपयोग होने वाला ऊर्जा का स्रोत है। इसके साथ विद्युत बनाई जाती है, यातायात के साधनों को चलाने के लिए उपयोग किया जाता है। इनका उपयोग प्लास्टिक बनाने के लिए भी किया जाता है। जीवाश्मी ईंधन का उपयोग लंबे समय से उद्योगों में भी किया जाता है। यदि हम इतिहास की ओर ध्यान दें तो जीवाश्मी ईंधन का उपयोग पहले से भी किया जाता था और आज भी किया जाता है। ऊर्जा का यह स्रोत चाहे अधिक मात्रा में उपलब्ध है, फिर भी इसका उपयोग करना महँगा पड़ रहा है। इसका कारण है भौगोलिक मुद्दे। इन जीवाश्मी ईंधनों का भौगोलिक वर्गीकरण भी देशों को आपस में राजनीतिक लड़ाई का एक कारण है। दूसरा यह है कि यह जीवाश्मी ईंधन ऊर्जा का अनवीकरणीय संसाधन है, अर्थात इन्हें बनने में लाखों साल लगते हैं और इन्हें यदि एक बार इस्तेमाल कर लिया जाए तो लाखों साल बाद यह दोबारा बनेंगे। इसलिए इनके अंधाधुंध उपयोग के कारण अब कुछ सीमित भंडार ही शेष हैं और अब इनके विकल्पों के बारे में सोचा जा रहा है। बच्चों, जीवाश्मी ईंधन कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी छोड़ते हैं और ग्रीन हाउस प्रभाव होने के कारण पृथ्वी की जलवायु बदल रही है, जिसके कारण पौधों और जीवों के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है और वातावरण भी बहुत दूषित हो रहा है। इन ईंधन से निकलने वाला धुआँ, गैसें हमारे पर्यावरण को गंदा कर रही हैं। इसलिए अब हम जीवाश्मी ईंधन के स्थान पर पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा का उपयोग करने के बारे में सोच रहे हैं। इसलिए अब हमने जीवाश्मी ईंधन के स्थान पर पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा का उपयोग करना शुरू कर दिया है। तापीय विद्युत संयंत्र अर्थात थर्मल पावर प्लांट। बच्चों, तापीय विद्युत संयंत्र जीवाश्मी ईंधन को दहन करके विद्युत उत्पन्न करता है। आइए देखें कि यह तापीय विद्युत संयंत्र कैसे कार्य करता है। सबसे पहले कोयले को पीसकर चूरे में बदल दिया जाता है ताकि इसे शीघ्रता से जलाया जा सके और अधिक ताप उत्पन्न किया जा सके। कोयले के चूर्ण में से गर्म वायु निकाली जाती है ताकि इसके अंदर की नमी को दूर किया जा सके।
कोयले को बॉयलर में जलाया जाता है, जहाँ पर यह अपनी रासायनिक ऊर्जा को ताप ऊर्जा में बदल देता है। कोयले के जलने पर ताप के साथ कुछ अन्य गैसें और कोयले की राख भी उत्पन्न होती है। यह राख बॉयलर के नीचे एकत्र कर ली जाती है और एकत्रित राख इमारतें बनाने वाली कंपनियों को बेच दी जाती है, जहाँ पर इसका उपयोग इमारतें बनाने में किया जाता है। दूसरी ओर बॉयलर का तापमान जो बहुत अधिक होता है, बॉयलर में से गुजर रही जल की पाइपों को गर्म कर देता है। इसके साथ इन पाइपों के बीच का जल भाप में बदल जाता है। यह भाप पाइपों में फैल जाती है और जिसके कारण दाब बढ़ जाता है। अब यह बढ़े हुए दाब वाली भाप टरबाइन को घुमाने के लिए उपयोग की जाती है। बच्चों, यहाँ पर ताप ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। यह टरबाइन एक शाफ्ट द्वारा जनित्र से जुड़ी होती है। जनित्र इलेक्ट्रोमैग्नेट की सहायता के साथ टरबाइन द्वारा दी गई यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। दूसरी ओर टरबाइन में से गुजरकर भाप ठंडे जल की पाइपों के संपर्क में आती है, जहाँ पर यह दोबारा जल में परिवर्तित हो जाती है। इस जल को दोबारा बॉयलर वाली पाइपों में भेज दिया जाता है। जनित्र द्वारा उत्पन्न की गई विद्युत ऊर्जा को ट्रांसफार्मर द्वारा कम वोल्टेज वाली विद्युत से अधिक वोल्टेज वाली विद्युत में बदल दिया जाता है। यहाँ से ग्रिड द्वारा अलग-अलग पावर स्टेशनों को विद्युत भेजी जाती है। इन पावर स्टेशनों से विद्युत हमारे घरों और कारखानों में भी भेजी जाती है। बच्चों, आओ हम देखें कि तापीय विद्युत में ऊर्जा का रूपांतरण कैसे हुआ। कोयले की रासायनिक ऊर्जा ताप ऊर्जा में परिवर्तित होती है और ताप ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है और फिर यांत्रिक ऊर्जा अंत में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। इसलिए बच्चों, बहुत सारे तापीय विद्युत संयंत्र कोयले के क्षेत्रों के निकट स्थापित किए गए हैं। जल विद्युत संयंत्र अर्थात hydrothermal plant, hydro power plant.
बच्चों, हाइड्रो पावर का अर्थ है कि गिरते हुए जल की स्थिति ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। जल से विद्युत बनाना एक नवीकरणीय संसाधन है। जीवाश्मी ईंधन तो किसी न किसी दिन समाप्त हो जाएँगे, परंतु जल विद्युत स्रोत के समाप्त होने की कोई चिंता नहीं है। बच्चों, हाइड्रो पावर प्लांट दो तरीकों के होते हैं, बाँध वाले और नदियों के बहते हुए जल का उपयोग करने वाले। बाँध वाले जल विद्युत संयंत्र में नदियों के जल के प्रवाह को रोककर जल के बड़े भंडार में जल एकत्रित करने के लिए ऊंचे-ऊंचे बाँध बनाए जाते हैं। इन भंडारों में जल एकत्रित होता रहता है, जिसके फलस्वरूप इनमें भरे हुए जल का स्तर ऊँचा हो जाता है। बाँध के ऊपरी भाग से पाइपों द्वारा जल बाँध के आधार के निकट स्थापित टरबाइन के ब्लेडों पर मुक्त रूप से गिरता है, जिसके फलस्वरूप टरबाइन के ब्लेड घूर्णन गति करते हैं और टरबाइन एक शाफ्ट द्वारा जनित्र को यह ऊर्जा भेजती है और इस प्रकार बच्चों जनित्र विद्युत उत्पन्न करता है। पंजाब में नंगल में स्थित भाखड़ा डैम जल विद्युत संयंत्र की एक उदाहरण है। बच्चों, दूसरी तरह के जल विद्युत संयंत्र में नदियों का तेज बहता हुआ जल सीधा ही टरबाइन के ब्लेडों पर गिरता है और विद्युत उत्पन्न करता है। बच्चों, जल विद्युत संयंत्र भी अलग-अलग तरह के होते हैं। बड़े जल विद्युत संयंत्र 30 मेगावाट से भी अधिक विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं और छोटे जल विद्युत संयंत्र 100 किलोवाट से लेकर 30 मेगावाट तक विद्युत उत्पन्न करते हैं। इसके साथ ही बहुत छोटे जल विद्युत संयंत्र, जिनको हम माइक्रो पावर प्लांट कहते हैं, 100 किलोवाट से कम विद्युत उत्पन्न करते हैं। जल विद्युत संयंत्र के अधिक लाभ हैं, जैसे कि विद्युत बनाने का सस्ता साधन है। इसके साथ जल विद्युत संयंत्र एक भरोसेमंद ऊर्जा स्रोत है। बाँध बाढ़ रोकने में भी सहायक होते हैं और यह ऊर्जा का नवीकरणीय संसाधन है। लेकिन बच्चों, इसके साथ कुछ समस्याएँ भी जुड़ी हैं। बाँध का निर्माण केवल सीमित क्षेत्रों में किया जा सकता है। इनमें पर्वतीय क्षेत्र अच्छे माने जाते हैं।
बांधों के निर्माण से अधिकांश कृषि के योग्य भूमि जल में डूबने के कारण नष्ट हो जाती है। कई बार बाँध के टूटने से मनुष्य आवास स्थान भी जल में डूबने के कारण नुकसान झेलते हैं। बाँध को बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली चीज़ें जैसे सीमेंट आदि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ा देते हैं, जो पेड़ पौधे, वनस्पति, जीव आदि जल में डूब जाते हैं, वह ऑक्सीजन रहित स्थिति में सड़ने लगते हैं और विघटित होकर विशाल मात्रा में मीथेन गैस उत्पन्न करते हैं, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है। बच्चों, सबसे बड़ा मसला बांधों के निर्माण के कारण विस्थापित लोगों के संतोषजनक पुनर्वास का है। उनके नुकसान की पूर्ति का मसला भी बहुत समय के लिए लटका रहता है। गंगा नदी पर बाँध के निर्माण और नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बाँध के निर्माण की योजनाओं का विरोध इसी तरह की समस्याओं के कारण हुआ है। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों के उपयोग के लिए प्रौद्योगिकी में सुधार। प्राचीन काल से ही लकड़ी का ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता रहा है। यदि हम सुनिश्चित कर लें कि पर्याप्त मात्रा में वृक्ष लगाते रहेंगे तो जलाने की लकड़ी की निरंतर आपूर्ति संभव हो सकती है। हम ईंधन के रूप में उपलों के दहन से भली भांति परिचित हैं। भारत में पशुधन की विशाल संख्या भी हमें ईंधन के स्थायी स्रोत की उपलब्धता के बारे में आश्वस्त कर सकती है। चूँकि यह ईंधन पादप एवं जंतु उत्पाद हैं, इसलिए इन ईंधनों के स्रोत को हम जैव मात्रा कहते हैं। लेकिन बच्चों, यह ईंधन अधिक ऊष्मा उत्पन्न नहीं करते तथा इन्हें जलाने पर अत्यधिक धुआँ निकलता है। इसलिए इन ईंधनों की दक्षता में वृद्धि के लिए प्रौद्योगिकी का सहारा आवश्यक है। बच्चों, गोबर फसलों के काटने के बाद बचे अपशिष्ट, सब्जियों के अपशिष्ट जैसे विविध पादप तथा वाहित मल जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अपघटित होते हैं तो बायोगैस अर्थात जैव गैस निकलती है। चूँकि इस गैस को बनाने में उपयोग होने वाला आरंभिक पदार्थ मुख्य तौर पर गोबर है, इसलिए इसका प्रचलित नाम गोबर गैस है। बायोगैस प्लांट में ईंटों से बनी गुंबद जैसी संरचना होती है। जैव गैस बनाने के लिए मिश्रण टंकी में गोबर तथा जल का एक गाढ़ा घोल, जिसे कर्दम अर्थात स्लरी कहते हैं, बनाया जाता है, जहाँ से इसे संपाचित्र में डाल देते हैं।
संपाचित्र अर्थात डाइजेस्टर चारों ओर से बंद एक कक्ष होता है, जिसमें ऑक्सीजन नहीं होती। संपाचित्र में अवायवीय सूक्ष्म जीव जिन्हें जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती, गोबर की स्लरी के जटिल यौगिकों का अपघटन कर देते हैं। और यह अपघटन प्रक्रम पूरा होने के पश्चात हमारे पास गैसें बनती हैं, जिनका नाम है मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन तथा हाइड्रोजन सल्फाइड। इन सभी गैसों को संपाचित्र के ऊपर बनी गैस टंकी में संचित किया जाता है। जैव गैस को एकत्रित रूप में बायोगैस कहा जाता है। बच्चों, जीवकुंज के अपघटित होने के कारण जीवकुंज फैल जाता है और बनी हुई बायोगैस स्लरी पर दाब डालती है। इस दाब के कारण स्लरी निकास टंकी में चली जाती है। इस शेष स्लरी के अंदर यौगिकों के रूप में नाइट्रोजन और फास्फोरस प्रचुर मात्रा में होते हैं, इसलिए इसका उत्तम खाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। बायोगैस संपचित्र ऊपर बनी गैस निकासी पाइप के द्वारा बाहर निकाल लिया जाता है और उपयोग किया जाता है। बच्चों, आओ अब हम बायोगैस के कुछ लाभ के बारे में जानें। बायोगैस प्लांट अर्थात संयंत्र बनाना आसान है और इसको गाँव क्षेत्रों में भी आसानी से बनाया जा सकता है। बायोगैस एक अच्छा ईंधन है। यह धुआँ उत्पन्न किए बिना ही जलता है। लकड़ी, चारकोल और कोयले के विपरीत इसके जलने के पश्चात राख जैसा कोई अपशिष्ट शेष नहीं बचता। इसकी तापन क्षमता उच्च होती है। बायोगैस का उपयोग प्रकाश के स्रोत के रूप में भी किया जाता है। बच्चों, जैसे हमने पहले भी देखा कि शेष बची स्लरी उत्तम खाद के रूप में भी काम आती है। यह एक ऊर्जा का सुविधाजनक भरपूर स्रोत है और साथ ही अधिक पदार्थों के निपटान का सुरक्षित ढंग भी है। और बच्चों, बायोगैस गाँव के क्षेत्रों में लकड़ी के ईंधन के स्थान पर उपयोग किया जा सकता है, इसलिए जंगलों की कटाई भी कम होगी अथवा जंगलों की कटाई पर रोधकता लग सकती है। पवन ऊर्जा। पवनों की गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके उपयोग में लाया जाता है। इस कार्य के लिए पवन चक्की का उपयोग किया जाता है।
किसी एकल पवन चक्की से उत्पन्न विद्युत बहुत कम होती है, जिसका व्यापारिक उपयोग संभव नहीं है। इसलिए किसी विशाल क्षेत्र में बहुत सी पवन चक्कियाँ लगाई जाती हैं तथा इस क्षेत्र को पवन ऊर्जा फार्म कहते हैं। सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा वह ऊर्जा है जो सूर्य से प्रकाश किरणों और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरणों के रूप में प्राप्त होती है। इस प्रकाश ऊर्जा को ताप ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके उपयोग में लाया जाता है। सौर ऊर्जा के उपयोग। मानव के लिए सौर ऊर्जा के दो मुख्य उपयोग हैं, सौर कुकर तथा सौर पैनल। सौर कुकर। सौर कुकर वह उपकरण है जिसमें सौर ऊर्जा को भोजन पकाने के लिए उपयोग किया जाता है। बच्चों, आइए देखें कि सौर कुकर किस प्रकार बनाया जाता है। इसके लिए हमें एक लकड़ी का डिब्बा, एल्यूमीनियम शीट, काला पेंट, अवतल दर्पण, कांच की शीट, दो जंजीरें, लकड़ी का ढक्कन और भोजन रखने के लिए बर्तन चाहिए। लकड़ी का डिब्बा लें, इसी माप का एल्यूमीनियम शीट का बक्सा बनाकर उसे अंदर से काला पेंट कर दें। अब एल्यूमीनियम के बक्से को लकड़ी के डिब्बे में फिट कर दें। लकड़ी के ढक्कन में अवतल दर्पण लगाएँ और जंजीरों की सहायता से ढक्कन को बक्से या डिब्बे के साथ जोड़ दें। डिब्बे को कांच की शीट के साथ ढक दें। यह कांच की शीट सूर्य प्रकाश की किरणों को एकत्रित करने में सहायता करती है और अवतल दर्पण सूर्य किरणों को शीट पर फोकस करने में सहायता करता है। बच्चों, हमारा सौर कुकर बनकर तैयार हो गया है। इसमें अब भोजन पकाया जा सकता है। भोजन पकाने वाले बर्तनों को भी बाहर से काला पेंट कर लें। अब इन बर्तनों में पकाने वाला भोजन रखकर डिब्बे के अंदर रख दें। सौर कुकर को सीधे सूर्य प्रकाश में रखें। अवतल दर्पण की स्थिति को इस प्रकार सेट करें ताकि सूर्य किरणों का बड़ा पुंज कांच की शीट पर सीधा फोकस हो। सूर्य किरणें कांच शीट से होती हुई भोजन के बर्तनों पर पड़ती हैं और कांच की शीट इन किरणों को डिब्बे से बाहर निकलने नहीं देती। इस प्रकार सूर्य किरणें डिब्बे में एकत्रित हो जाती हैं और ताप के साथ हमारा भोजन पक जाता है। सौर कुकर के अंदर 100 डिग्री सेंटीग्रेड से 140 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान प्राप्त किया जा सकता है।
सौर सेल पैनल। सौर सेल वह उपकरण है जो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जब अधिक संख्या में सौर सेलों को जोड़ते हैं तो यह अवस्था सौर सेल पैनल कहलाती है, जिससे व्यवहारिक उपयोग के लिए आवश्यक विद्युत प्राप्त हो सकती है। धूप में रखे जाने पर प्रत्येक सौर सेल 0.5 से 1 वोल्ट तक वोल्टता विकसित हो कर सकता है तथा लगभग 0.7 वॉट विद्युत उत्पन्न हो सकती है। सौर पैनल से उत्पन्न होने वाली विद्युत को उपयोग बैटरियों को चार्ज करने के लिए भी किया जा सकता है। सौर सेल का सबसे प्रथम उपयोग यांत्रिक विमानों में किया गया था। सौर पैनल रेडियो, टीवी, फ्रिज और ट्रैफिक सिग्नलों में भी उपयोग किए जाते हैं। आजकल बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्रों में गली की बत्तियाँ जगाने के लिए सौर सेल का उपयोग किया जाता है। यदि राजस्थान के रेतीले क्षेत्रों में सौर सेल लगा दिए जाएँ तो पूरे देश की विद्युत समस्या को ख़त्म किया जा सकता है। आइए बच्चों, अब हम सौर पैनल को उपयोग करने के लाभ जानें। सौर पैनल केवल सौर ऊर्जा पर निर्भर करते हैं, जो कि ऊर्जा का एक नवीकरणीय संसाधन है। सौर सेल सूर्य किरणों की कम तीव्रता में भी कार्य कर सकते हैं। एक बार बनाने के पश्चात इन पर कोई खर्चा नहीं करना पड़ता। इसके साथ किसी भी प्रकार का कोई प्रदूषण नहीं होता, परंतु लाभ के साथ-साथ सौर सेल उपयोग करने के कुछ नुकसान भी हैं। सौर सेल के साथ केवल सीधी विद्युत धारा ही प्राप्त की जा सकती है। इन्हें बनाने में बहुत खर्चा हो जाता है। समुद्रों से ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, तरंग ऊर्जा, महासागरीय तापीय ऊर्जा। समुद्रों से ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, ज्वार भाटे में जल के स्तर के चढ़ने तथा गिरने से हमें ज्वारीय ऊर्जा प्राप्त होती है। ज्वारीय ऊर्जा का दोहन सागर के किसी संकीर्ण क्षेत्र पर बाँध का निर्माण करके किया जाता है। तरंग ऊर्जा, समुद्र तट के निकट विशाल तरंगों की गतिज ऊर्जा को भी विद्युत उत्पन्न करने के लिए इसी ढंग से ट्रैप किया जा सकता है। तरंग ऊर्जा का वहीं पर व्यवहारिक उपयोग हो सकता है जहाँ तरंगें अत्यंत प्रबल हों।
महासागरीय तापीय ऊर्जा। समुद्रों के पृष्ठ का जल सूर्य द्वारा गर्म हो जाता है, जबकि इनके गहराई वाले भाग का जल अपेक्षाकृत ठंडा होता है। ताप में इस अंतर का उपयोग सागरीय तापीय ऊर्जा रूपांतरण विद्युत संयंत्र में ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। भूतापीय ऊर्जा अर्थात जियोथर्मल एनर्जी, वह ऊर्जा जो भूमि के अंदर ताप के रूप में पृथ्वी के अंदर होती है, उसे भूतापीय ऊर्जा कहा जाता है। भूमि में परिवर्तनों के कारण भूपर्पटी में गहराइयों पर तप्त क्षेत्रों में पिघली चट्टानें ऊपर धकेल दी जाती हैं, जो कुछ क्षेत्रों में एकत्र हो जाती हैं। जब भूमिगत जल इन तप्त स्थलों के संपर्क में आता है तो भाप उत्पन्न होती है। कभी-कभी यह भाप चट्टानों के बीच में फंस जाती है, जहां इसका दाब अत्यधिक हो जाता है। तप्त स्थलों तक पाइप डालकर इस भाप को बाहर निकाल लिया जाता है। उच्च दाब पर निकली यह भाप विद्युत जनित्र की टरबाइन को घुमाती है, जिससे विद्युत उत्पादन करते हैं। भारत में भूतापीय ऊर्जा मध्य प्रदेश में है। बच्चों, कभी-कभी भाप बनने से पहले गर्म जल को पृथ्वी के पृष्ठ से बाहर निकलने के लिए निकास मार्ग मिल जाता है। इन निकास मार्गों को गर्म चश्मा अथवा उष्ण स्रोत कहते हैं। नाभिकीय ऊर्जा अर्थात न्यूक्लियर एनर्जी। नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी भारी परमाणु के नाभिक को निम्न ऊर्जा न्यूट्रॉन में बमबारी कराकर हल्के नाभिकों में तोड़ा जा सकता है। इस प्रक्रिया में से निकलने वाली ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। इस ऊर्जा का उपयोग भाप बनाकर विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। नाभिकीय ऊर्जा की हानियाँ। नाभिकीय विकिरणों के आकस्मिक रिसाव का खतरा भी बना रहता है। नाभिकीय विद्युत शक्ति संयंत्रों के प्रतिष्ठापन की अत्यधिक लागत, पर्यावरणीय प्रदूषण तथा यूरेनियम की सीमित उपलब्धता भी नाभिकीय ऊर्जा की एक बड़ी हानि है। दोहराई। प्रति एकांक पुंज अधिक कार्य करना, आसानी से मिलना, आसानी से भंडार होना, सस्ता होना और एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से लेकर जाना ऊर्जा के उत्तम स्रोत के गुण हैं। जीवाश्मी ईंधन, तापीय विद्युत संयंत्र, जल विद्युत संयंत्र ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत हैं।
कोयला, पेट्रोलियम, लकड़ी ऊर्जा के अनवीकरणीय संसाधन हैं। सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत हैं। जीवाश्मी ईंधन बनने के लिए विशेष तापमान, समय और विशेष दाब की आवश्यकता होती है। तापीय विद्युत संयंत्र में रासायनिक ऊर्जा को ताप ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। बायोगैस एक अच्छा ईंधन है, यह धुआँ उत्पन्न किए बिना ही जलती है। सौर ऊर्जा को ताप ऊर्जा में बदलकर भोजन पकाने में सहायता करना सौर कुकर का सिद्धांत है। समुद्री ऊर्जा की तीन किस्में हैं, ज्वारीय ऊर्जा, तरंग ऊर्जा, महासागरीय तापीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग भाप बनाकर विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और मुझे उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते ही होंगे। मेरा पहला प्रश्न, ऊर्जा के उत्तम स्रोत के कोई तीन गुण लिखें। तो ऊर्जा के उत्तम स्रोत के तीन गुण हैं, आसानी से भंडार होना, प्रति इकाई द्रव्यमान अधिक कार्य करना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से लेकर जाना। मेरा अगला प्रश्न है, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत कौन-कौन से हैं? ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत हैं कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, जल, नाभिकीय ऊर्जा तथा पवन। अब मैं आपसे कुछ रिक्त स्थान पूछूँगी। मेरा पहला रिक्त स्थान, सौर कुकर डैश ऊर्जा को डैश ऊर्जा में बदलता है। तो सौर कुकर कौन सी ऊर्जा को बदलता है? सौर ऊर्जा को ताप ऊर्जा में बदलता है। मेरा अगला रिक्त स्थान, बायोगैस प्लांट में जल और गोबर के मिश्रण को डैश कहा जाता है। इसका सही उत्तर है स्लरी। अगला रिक्त स्थान, वह ऊर्जा जो भूमि के अंदर ताप के रूप में उपस्थित होती है उसे डैश ऊर्जा कहा जाता है। इसका सही उत्तर है भूतापीय ऊर्जा। मेरा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का नवीकरणीय संसाधन है? और आपके विकल्प हैं कोयला, पेट्रोलियम तथा सौर ऊर्जा। तो इनमें से सही उत्तर है सौर ऊर्जा।
मेरा अगला प्रश्न, सौर कुकर में उत्तल दर्पण उपयोग किया जाता है, सही अथवा गलत? तो यह कथन गलत है। इसी के साथ हमारा यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय अच्छे से समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।